हेलो गाइज वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल सो गाइज मैं आप लोगे लिए बहुत ही स्पेशल वीडियो लेकर आए हूं जी हां आर्ट एंड क्राप्ट का सो गाइज आभी नवरात्री का सेजन चल रही है और आप सभी को भी बहुत अच्छी अच्छी वीडियो अफ सब्सक्राइब करने ना भूलेगा और अपने दोस्तों को सेल करना ना भूलेगा तो वीडियो को लंबाना करते हुए हम आगे बढ़ते हैं सो गाइस एक और है कि अगर आप अगर आप आप जो त्रिशुल बनाएंगे तो उसके लिए आपको क्या-क्या चीजों की जड़ की ल्ड़ाली ना भूंऑ करें दो कीज़ने के सब्सक्राइब करांश कने के बार लाईती चैस सब्सक्राइब करके शीम कल ले गाहिए तो ऑकाम आपक और छॉष्छा चाहिए कर लेजिएगा डैन उसके वाद जो तार है पतला भी यह इसको दीरे से मतलब इसको इस पार से उस पार करके आप उसको अच्छी तरीक ने से बान लेजिएगा थेक हैं आप देख रहें किस तरीके से हम कर रहे हैं है दोनों तार को जोएण करने के बाद आप इसको इस तरिके से सथ कर दिजेगा जिससे आपका मजबूत बन जाएगी सवा यह रहा है इस तरिके से आप पुरी तरह से तो मजबूत बना सकते हैंрах इस तो छड़ के बाद उसको सक्त से बांद देना है उसमें लगा के इस तरीके से आपका त्रिशुल नॉर्मली रेडी हो जाएगा देन उसके बाद अगर आप इसको और अच्छा करना चाहते हैं तो आपको एक और है कि आप जो गीफ्ट फेपर होता है ना इस तरीके से गॉल् तरीके से आप शेलो टेप से चिपका देजिए तो देखें कितनी खुबसूरत लग रही है इस तरीके से आप पूरे त्रिशुल में क्या करेंगे कॉल्ड पेपर से आप रॉल कर देजिए इससी क्या होगा आपमें आपका जो त्रिशुल है ना थोड़ा ठीक है तो इस तरीके से आप रेडी कर शकते हैं आप इस तरीके से पूरे जो है त्रिशुल में लपेट देजिए अगा गॉल्ड पेपर से देखें कितनी सुन्दा लग रही है जैसे लग रहा है कि कहीं से खरीदा हुआ है और ऐसे लग रहा है कहीं अचानक देखो तो र रेडी कर दिया है और इस तरीके से रख दिया है जैसे कि रियल काचर शोलो तो देखिए कितनी खुब्सूरत लग रही है गाइस अगर आपको मेरा अच्छा लगा तो लेगा प्लीज कमेंट कर दिजिए गार अपने दोस्तों को सेर कर दिजिए गा और आपको मेरा चैनल पर तो कर से लगा कमेंट पर ज़रूर बताईएगा सो आई होप कि आप लोग को मेरा वीडियो अच्छी लगी और इतना एजिली तरीके से आपको मैंने बताया और इतनी खुबशुरत लग रही है जैसे मानों नया है तो आज के लिए इतना ही बाई बाई टाडा